घटनाओं का क्रम, भाग एक sequence of events part one आज हम सीखेंगे समय से संबंधित गणना कैलकुलेशन करना।
नेहा, तुम्हारा ध्यान कहाँ है?
मैं पिकनिक का टाइम टेबल देख रही हूँ और ये पता लगाने की कोशिश कर रही हूँ कि हमें मनोरंजन पार्क में यदि 10 बजे पहुँचना हो तो होटल से कितने बजे निकलना चाहिए। और ये पता लगाने की कोशिश कर रही हूँ कि हमें मनोरंजन पार्क में झूलों का मज़ा लेने के लिए कितना समय मिलेगा।
तो पता चला कि कितना समय मिलेगा?
नहीं, चलो ना, साथ में पता करते हैं।
ठीक है, टाइम टेबल दिखाओ।
देखो, हमारी बस सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट पर यहाँ से चलेगी और सात बजकर पैंतीस मिनट पर होटल में पहुँचेगी, जहाँ हम सभी लोग नाश्ता करेंगे। तो हमको सबसे पहले यह देखना है कि हमारी बस स्कूल से होटल तक पहुँचने में कितना समय लेगी।
ये पता लगाना तो आसान होगा। देखो मिनट की सुई सात बजकर पंद्रह मिनट पर तीन पर है और सात बजकर पैंतीस मिनट पर सात पर होगी। हमको अब सिर्फ़ इनके बीच की मिनट पता लगानी है।
एक नंबर से दूसरे नंबर के बीच में पाँच मिनट का अंतर होता है। इसका मतलब हुआ कि एक नंबर से दूसरे नंबर तक जाते समय हम पाँच गिनते जाते हैं। तीन पर जब मिनट की सुई है तो उस समय को ज़ीरो मानेंगे। चार तक पहुँचने में पाँच मिनट हुए, पाँच तक पहुँचने में दस मिनट। ऐसे ही छह तक पहुँचने में पंद्रह मिनट हो गए और सात पर पहुँचने पर बीस मिनट हुए। मतलब बस स्कूल से होटल तक पहुँचने में बीस मिनट ले रही है।
हम्म, ये तो सच में आसान था। अब हमको ये तो पता है कि हमको 10 बजे मनोरंजन पार्क पहुँचना है। अब अगर ये भी पता लग जाए कि होटल से मनोरंजन पार्क जाने में कितना समय लगता है, तो हम ये बता पाएँगे कि हमको होटल से कितने बजे निकलना चाहिए।
सर ने बताया है कि होटल से मनोरंजन पार्क पहुँचने में पचपन मिनट का समय लगता है।
फिर एक काम करते हैं, घड़ी में 10 ड्रॉ कर लेते हैं और अब मिनट की सुई को 55 मिनट पीछे की तरफ़ ड्रॉ करते हैं।
याद है ना, एक नंबर से दूसरे नंबर में पाँच का अंतर होता है।
हाँ, याद है। अब ध्यान से देखो, ये मैंने घड़ी में 10 ड्रॉ कर लिया। अब मिनट की सुई को तब तक पीछे करते हैं जब तक 55 ना गिन लें।
ठीक है, बारह से ग्यारह पर लाए तो हुए पाँच मिनट, ग्यारह से दस पर लाने पर हुए दस मिनट, नौ पर पंद्रह मिनट, आठ पर बीस, सात पर पच्चीस, छह पर तीस, पाँच पर पैंतीस, चार पर चालीस, तीन पर पैंतालीस, दो पर पचास और एक पर पचपन मिनट होंगे।
इसका मतलब मिनट की सुई 10 बजे से 55 मिनट पहले एक पर होगी। इसका मतलब दस बजकर पाँच मिनट पर हमें होटल से निकलना होगा।
नहीं वंदना, ये गलत है।
कैसे गलत है?
दस बजकर पाँच मिनट दस बजे के बाद होगी, जबकि हमें दस बजे से पचपन मिनट पहले निकलना है।
अरे हाँ, पर गलती कहाँ पर हुई?
देखो, तुमने मिनट की सुई को तो पीछे कर दिया, लेकिन घंटे की सुई को पीछे करना भूल गई।
अरे हाँ, दस बजे से पहले तो नौ बजेगा। इसका मतलब हमें नौ बजकर पाँच मिनट पर होटल से निकलना होगा, जिससे हम दस बजे मनोरंजन पार्क पहुँच जाएँ।
हाँ, अब सही लग रहा है। चलो चलकर सर को बता देते हैं।
अरे नेहा, मैंने आपसे कुछ पता लगाने के लिए कहा था। आपने पता लगा पाया?
जी सर, अगर हमें दस बजे मनोरंजन पार्क पहुंचना है तो हमें
नौ बजकर पाँच मिनट।
पर होटल से निकलना पड़ेगा।
वेरी गुड मैंने मनोरंजन पार्क के ऑफ़िस में फ़ोन किया था। उन्होंने बताया कि ग्रुप का टिकट लेने में 20 मिनट का समय लग जाता है। तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि 10 बजे वहाँ पहुंचकर टिकट लेने के बाद हम कितने बजे मनोरंजन पार्क में एंट्री कर पाएँगे?
जी सर, इसके लिए हम घड़ी में दस ड्रॉ कर लेते हैं और उसके बाद मिनट की सुई को बीस मिनट आगे कर देते हैं।
बारह से एक पर जब मिनट की सुई को ले जाएँगे तो पाँच मिनट होंगे, एक से दो पर ले जाने पर दस मिनट होंगे, तीन से पंद्रह मिनट होंगे और चार पर जब मिनट की सुई पहुंचेगी तब बीस मिनट होंगे।
इसका मतलब हुआ कि दस बजे वहाँ पहुँचने के बाद यदि हम 20 मिनट टिकट लेने में लगाएँगे तो दस बजकर बीस मिनट पर पार्क में एंट्री कर लेंगे।
आप लोगों ने एकदम सही बताया नेहा और वंदना। अब आप लोग पूरी तरह टाइम देखना सीख चुके हो। चलो मैं चलता हूँ। आप भी अपनी क्लास में जाइए।
समय से जुड़ी हुई तीन चीजों की आज हमने गणना की।
तीन कौन कौन सी?
देखो, पहले हमें शुरू और अंत का समय दिया गया था। हमने ये पता लगाया कि किसी काम को करने में कितना समय लगेगा। उसके बाद हमको ये पता था कि अंत का समय क्या है और काम करने में कितना समय लगता है। उसके ज़रिए हमने शुरू का समय पता लगाया और सबसे आखिर में हमें शुरू का समय और काम पूरा होने में लगने वाले समय का पता था। उससे हमने काम के अंत के समय का पता लगा लिया।
अरे हाँ, मैंने तो इतना ध्यान ही नहीं दिया।
घटनाओं का क्रम, भाग दो sequence of events part two आज हम जानेंगे कार्यों को पूरा करने से संबंधित समय की गणना कैलकुलेशन कैसे की जाती है।
पिछली बार जो सीखा था, उससे जुड़े हुए कुछ सवाल एक दूसरे से पूछते हैं, उसमें मज़ा भी आएगा।
पिछली बार हमने तीन चीज़ सीखी थी। पहली, किसी काम को शुरू करने का समय पता हो और ये पता हो कि काम को खत्म करने में कुल कितना समय लगेगा तो वह समय बता सकते हैं जब वह काम खत्म होगा।
दूसरी, किसी काम को शुरू करने और खत्म करने का समय पता हो तो हम ये बता सकते हैं कि उस काम को पूरा करने में कितना समय लगा।
और तीसरी, किसी काम को पूरा करने में कितना समय लगता है और काम के खत्म होने का समय पता हो तो हम बता सकते हैं कि वह कब शुरू हुआ था।
तो इन तीनों बातों से संबंधित सवाल पूछते हैं।
ठीक है, सबसे पहले ये पता करते हैं कि हमारा लंच ब्रेक कितने समय का होता है।
देखो, हमारा लंच ब्रेक शुरू होता है बारह बजकर दस मिनट पर और खत्म होता है बारह बजकर तीस मिनट पर।
चलो, इनको पहले ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये है हमारे ब्रेक के शुरू होने का समय और ये है हमारे लंच ब्रेक के खत्म होने का समय।
अब देखो, मिनट की सुई है दो पर। यहाँ से तीन तक गिनेंगे पाँच मिनट, चार तक दस, ऐसे ही पंद्रह, बीस।
यानी 20 मिनट में हमारा लंच ब्रेक खत्म हो जाता है।
अब पता लगाते हैं कि हमारी क्लास जो पचास मिनट की होती है, अगर वह सुबह नौ बजे शुरू होती है तो खत्म कब होगी?
इसमें हमको क्लास शुरू होने का समय और खत्म होने में कितना समय लगता है और हमको पता लगाना है कि क्लास के खत्म होने का समय क्या होगा।
ये देखो, मैंने क्लास के शुरू होने का समय इस घड़ी में ड्रॉ कर लिया है और हमको पता लगाना है कि पचास मिनट बाद क्या समय होगा।
हाँ, तो इसके लिए हम मिनट की सुई की तरफ़ देखेंगे। मिनट की सुई अभी 12 पर है। इसको एक पर लाने पर पाँच मिनट, दो पर लाने पर दस मिनट, तीन पर पंद्रह, चार पर बीस, पाँच पर पच्चीस, छह पर तीस, सात पर पैंतीस, आठ पर चालीस, नौ पर पैंतालीस और दस पर पचास मिनट होंगे।
हम्म, इसका मतलब हमारी क्लास नौ बजकर पचास मिनट पर खत्म होगी।
और हम ऐसा भी कह सकते हैं कि क्लास 10 बजने में 10 मिनट कम पर खत्म होगी।
हाँ।
अब बताओ कि कल मनोरंजन पार्क में आने के लिए हमें सुबह सात बजे स्कूल पहुँचना है और अगर हमें घर से यहाँ आने में 30 मिनट लगते हैं तो हमें घर से कितने बजे निकलना पड़ेगा?
इसके लिए सबसे पहले घड़ी में सात का समय ड्रॉ कर लेते हैं। उसके बाद इसमें से वह समय घटा देते हैं जो घर से स्कूल तक आने में लगेगा।
अभी घड़ी की सुई 12 पर है। 30 मिनट घटाने के लिए बारह से ग्यारह पर लाएँगे, इससे पाँच मिनट कम हो गए। दस पर आने पर दस मिनट, नौ पर आने पर पंद्रह, आठ पर आने पर बीस, सात पर आने पर पच्चीस और छह पर पहुँचने पर तीस मिनट।
इसका मतलब कल हमें किसी भी हालत में घर से छह बजकर तीस मिनट पर निकलना है।
चलो, आज पता तो चल गया कि कल हमें घर से छह बजकर तीस मिनट पर निकलना पड़ेगा।
आज हमने जाना समय से संबंधित गणना, कैलकुलेशन करना। घटनाओं का क्रम, भाग तीन, sequence of events, part three. आज हम जानेंगे घड़ी पढ़ने से संबंधित एक गलती के बारे में।
मैं अपने घर से दो मिनट में स्कूल आ जाता हूँ। मुझे दस मिनट लगते हैं और हम दोनों एक साथ ही आते हैं तो तुमको दो मिनट कैसे लगते हैं? तुमको भी दस मिनट लगते हैं। नहीं, मुझे सिर्फ़ दो मिनट ही लगते हैं और तुमको भी दो ही मिनट लगते हैं। बोला ना हमको दस मिनट लगते हैं।
अरे झगड़ा क्यों कर रहे हो?
देखो ना रेयांश को घड़ी देखनी भी नहीं आती। मुझे घड़ी देखनी आती है, आयुष्मान को नहीं आती।
कोई मुझे पूरी बात बताएगा?
देखो मैं अपने घर से नौ बजे निकलता हूँ और यहाँ पर नौ बजकर दो मिनट पर पहुँच जाता हूँ। तो हुए ना दो मिनट? एक काम करो, तुम जितने बजे यहाँ पहुँचते हो वो ड्रॉ करके दिखाओ। ठीक है, ये देखो। जब मैं घर से चलता हूँ तब घंटे की सुई नौ पर होती है और मिनट की सुई बारह पर होती है। फिर जब स्कूल पहुँच जाता हूँ तब मिनट की सुई दो पर होती है। तो हुए ना दो मिनट। वंदना, अब तुम ही आयुष्मान को समझाओ।
आयुष्मान, फिर तो तुम जब घर से निकलते हो तब नौ बजकर बारह हो रहे होते हैं।
वो कैसे?
देखो, जब तुम घर से चलते हो तब मिनट की सुई बारह पर होती है, तो हुए ना नौ बजकर बारह मिनट।
ऐसा कैसे हो सकता है? मैं नौ बजकर बारह मिनट पर चलकर यहाँ चलना शुरू करने वाले समय से पहले कैसे पहुँच सकता हूँ? इसका मतलब ये है कि तुमसे टाइम देखने में कोई गलती हो रही है। तो फिर सही समय कैसे देखते हैं?
ये जो नंबर घड़ी में लिखे होते हैं वो घंटे को बताते हैं, मिनट को नहीं।
फिर मिनट को कैसे पढ़ते हैं?
मिनट को पढ़ना आसान होता है। एक नंबर से दूसरे नंबर तक जाने में मिनट वाली सुई पाँच मिनट लेती है। इसलिए जब मिनट की सुई बारह से एक पर आती है तब एक मिनट नहीं होता, बल्कि पाँच मिनट हो जाते हैं। ठीक ऐसे ही जब मिनट की सुई बारह से दो पर पहुंचती है तब दस मिनट हो जाते हैं।
इसका मतलब मुझे घर से स्कूल आने में दस मिनट लगते हैं। हाँ, और मैं इतनी देर से यही तो कह रहा था। तो ऐसे समझाना चाहिए ना जैसा वंदना ने समझाया है।
आज हमने जाना घड़ी देखने में होने वाली एक गलती के बारे में, जिससे हम उस गलती को ना करें।